जो रूल्स मैंने आपको अभी बताए हैं वो सारे रूल्स आपको इस असाइनमेंट्स में अच्छे से क्लियर हो जाएंगे कि उनका क्या इस्तेमाल है, कैसे यूज़ किया जाता है। वो रूल्स असाइनमेंट में यहाँ पे ऊपर लिखे भी हुए हैं, ठीक है। बस वो पंडित बद्री प्रसाद वाली वो ट्रिक मैंने यहाँ नहीं लिखी, उसके अलावा बाकी जो रूल्स हमने क्वेश्चंस में यूज़ करने हैं वो यहाँ लिखे हैं, तो आपके लिए हेल्प रहेगी आपको। उसके अलावा ये मत सोचना इस असाइनमेंट में आपकी एनसीईआरटी नहीं है, आपकी एनसीईआरटी के जितने भी क्वेश्चंस हैं उन सबको मैंने असाइनमेंट्स में ऑलरेडी ऐड कर दिया है, लेकिन मेरे हिसाब से अरेंज किया कि जोन सा पार्ट मुझे जब समझाना है उसी के अकॉर्डिंग मैंने उसे अरेंज किया। आपकी एनसीईआरटी पूरी तरह से यहाँ पे कवर होगी। जैसे ये जो पहले दो क्वेश्चंस आपको दिख रहे हैं ये एनसीईआरटी के ही क्वेश्चंस हैं, ठीक है। एक एक करके सारे क्वेश्चंस डिस्कस कर रहा हूँ, रूल्स कैसे लगाते हैं, क्या हमारा इस्तेमाल है, वो आपको बताता जाता हूँ यहाँ पे। सो कॉपी करें इसे, क्वेश्चन नंबर वन। तो यहाँ पे उन्होंने कहा कि एक ट्रायंगल है ए बी सी जो कि राइट एंगल बन रहा है, जिसमें बी पर, जिसके अंदर राइट एंगल बी पे बन रहा है। तो मैंने यहाँ पे ऑलरेडी एक राइट ट्रायंगल आपके सामने बना रखा है। तो राइट एंगल हमारा बी पे आ रहा है, ट्रायंगल का नाम ए बी सी है, तो आप चाहो इसको ए दे दो, इसको सी दे दो, या इसे ए नाम दे दो, इसे सी दे दो, फ़र्क नहीं पड़ता हमें, कोई भी दिक्कत नहीं आएगी, आपका आंसर दोनों से सेम आएगा। बस आपको आपका राइट ट्रायंगल पता होना चाहिए, राइट एंगल पता होना चाहिए कि राइट एंगल कौन से वाला पार्ट है, ठीक है। वो हमने यहाँ हाईलाइट कर दिया। अच्छा, इसके बाद आगे क्या कहा क्वेश्चन में कि जो ए बी है वो 24 सेंटीमीटर्स है, तो ए बी ये वाला पार्ट ये 24 दिया, बी सी 7 दिया, ये हमें 7 दे रखा है उन्होंने सामने से। हमसे कह रहे हैं कि फाइंड करना या डिटरमाइन करना, वैल्यू निकालनी है साइन ए की, कॉस ए की, साइन सी की और कॉस सी की, ये चारों वैल्यूज हमें निकालनी है। अब आपके मन में सवाल आया होगा कि ट्रिगो में जो मैंने अभी आपको रूल्स बताए वो थीटा करके बताए थे कि एंगल को हम थीटा से रिप्रेजेंट करते हैं। बिल्कुल हम थीटा से रिप्रेजेंट करते हैं, बट यहाँ देखो उन्होंने क्या किया, उन्होंने एंगल का अंदर वाला नाम, अंदर जो उसकी वैल्यू है उसको लेने की बजाय सीधा सीधा बाहर नाम दे दिया उस पॉइंट का, ट्रायंगल के उस वर्टेक्स का नाम दे दिया। तो दोनों का ही इस्तेमाल किया जाता है, बट मेनली आपको ये ग्रीक अल्फ़ाबेट थीटा इस तरीके का ही दिखाई देगा थोड़ा आगे चल के। और वैसे भी ट्रिगो आपका अभी शुरुआत हुई है ना, तो स्टार्टिंग के क्वेश्चन ये एनसीईआरटी के ही हैं, उन्होंने स्टार्टिंग में एकदम से थीटा नहीं रख दिया ताकि आप कंफ्यूज ना हो। मैंने आपको एक्सप्लेन करते वक्त पहले बता दिया, बट एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग ऐसा नहीं था, ठीक है ना। तो कोई इसमें कंफ्यूज होने वाली चीज़ नहीं है, जो भी नाम दे हमें उसके हिसाब से चलना है, बट जनरल प्रैक्टिस में हम थीटा लेके चलते हैं या कोई और ग्रीक अल्फ़ाबेट कोई भी। अच्छा, अब उन्होंने मुझे जो वैल्यू निकालने के लिए बोली है वो बोली है साइन ए और कॉस ए। सबसे पहले आपको मीनिंग याद करवा दूं, जो साइन ए है और कॉस ए है, इसमें ए तो हमें बताते कि आपका मेन एंगल कौन सा होगा, और साइन वो रेशियो था हमारा, और कॉस भी हमारा रेशियो था। किसका रेशियो वो चेक करने के लिए हम पंडित बद्री प्रसाद वाला रूल लिखते हैं। पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले, सोना चांदी तोले, ठीक है ना। तो एस क्या था? साइन था। साइन हमारा पी और एच का रेशियो होता है, परपेंडिकुलर और हाइपोटेनियस का रेशियो। कॉस बेस और हाइपोटेनियस का रेशियो होता है, ठीक है। तो साइन का मतलब परपेंडिकुलर हाइपोटेनियस का रेशियो, कॉस बेस और हाइपोटेनियस का। देखो सामने मैंने ये रूल लिखा, उसी से पूरा करके दिखा, आपको कुछ भी याद नहीं रखना, यहाँ पे रटना नहीं है, बस ये ध्यान रखनी है वाली लाइन की पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले सोना चांदी तोले, ठीक है ना। तो उससे आप ये लिख सकते हो। अब यहाँ पे जो मेन चीज़ है वो ये कि जो एंगल है हमारा उसके बेसिस पे डिसाइड होगा कि पी क्या होगा और बी क्या होगा, परपेंडिकुलर और बेस कौन होंगे। तो पहला वाला जो ए वाला पार्ट है उसके अंदर उन्होंने हमें एंगल ए दिया है मेन वाला। तो अगर एंगल ए ये मेरा मेन एंगल है तो इसका मतलब परपेंडिकुलर इसके सामने वाला हुआ, बी सी हमारा परपेंडिकुलर हो गया इस केस में, ये हमारा परपेंडिकुलर, तो ऑटोमेटिकली ये वाला पार्ट क्या हो जाएगा, बेस हो जाएगा, ठीक है ना। ठीक इसी तरीके से जो आपका अगला पार्ट है उसमें एंगल सी को उन्होंने मेन माना, तो एंगल सी को अगर मैं मेन मानूंगा तो उस केस में ये परपेंडिकुलर होगा और ये वाला पार्ट बेस हो जाएगा। हमें इसको ध्यान में रख के चलना है। अब मैं आपको करके दिखाता हूँ। उससे पहले हमें ज़रूरत किस चीज़ की है, हाइपोटेनियस की। बिना उसके तो मैं कोई वैल्यू नहीं निकाल सकता ना। तो सबसे पहले मुझे इस राइट ट्रायंगल की सारी वैल्यूज़ को फाइंड करना होगा, बिना उसके हम आगे नहीं बढ़ पाएंगे। तो इसलिए पाइथागोरस थ्योरम हम पहले लगाएंगे। सो इन राइट ट्रायंगल मैं वैसे करवाने की कोशिश कर रहा हूँ जैसा आपको एग्जाम में प्रेजेंटेशन करके आनी होती है। So in right triangle A B C by using Pythagoras theorem, Pythagoras theorem, तो पाइथागोरस ने कहा था कि हाइपोटेनियस स्क्वायर यानी कि ए सी स्क्वायर परपेंडिकुलर और बेस स्क्वायर के बराबर है। अभी फिलहाल ट्रिगो पे वर्क नहीं कर रहे ना, अभी तो हम ट्रायंगल पे वर्क कर रहे हैं, तो यहाँ पे फर्क नहीं पड़ता कौन परपेंडिकुलर कौन बेस, यहाँ तो हमें ए सी निकालने पे फोकस करना है। तो ए बी की वैल्यू 24 है उसका स्क्वायर, और बी सी की वैल्यू हमारे पास 7 है। तो इसको अगर हम सॉल्व करेंगे, 24 का जो स्क्वायर होता है वो 576 होता है, 7 का 49 होता है। अगर आप इसे ऐड करोगे आपको मिल जाएगा, मैं ऐड करके दिखा देता हूँ, 9 और 6 15, 7 और 4 11 और 1 12 हो गया, और इधर 1 आया, ये 625 आपको मिला। तो आपको मालूम है 625 का रूट 25 होता है, तो इसका मतलब जो ए सी है इसकी वैल्यू हो गई 25, ये हमारे पास आ गया, ठीक है। इस ट्रायंगल को मैं कॉपी कर रहा हूँ। स्टार्टिंग के क्वेश्चन में थोड़ा सा आंसर मैं खुल के ही लिखूंगा और थोड़े एक्स्ट्रा स्टेप्स भी लिखूंगा, फिर धीरे धीरे हम शॉर्टकट लगाते जाएंगे। जैसे जैसे मुझे फील आएगा कि इतने क्वेश्चंस हमारे हो गए कि अब आप आराम से उसको जज कर सकते हैं, तब मैं उसको शॉर्टकट में भी लूँगा। तो जो ए पार्ट है उसके अंदर मुझे फाइंड करना है साइन ए, और कॉस ए की वैल्यू, ठीक है ना। तो जो ट्रायंगल है उसको मैं यहाँ पे कॉपी करूँ, ये हमारा ट्रायंगल आपके सामने। तो अगर एंगल ए मैं यहाँ पे कंसीडर करके चल रहा हूँ तो एंगल ए के हिसाब से सामने वाला परपेंडिकुलर और ये वाला पार्ट बेस, ऑलरेडी मैंने पी और बी वहाँ पे लिख दिया है। तो साइन का रूल क्या था, पंडित बद्री प्रसाद वाले से दोबारा देख लो, पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले सोना चांदी तोले। तो साइन का रूल है पी ओवर एच, तो परपेंडिकुलर ओवर हाइपोटेनियस। आपको ये नहीं लिख के आना, आपको वो नाम लिखना है। परपेंडिकुलर कौन है यहाँ पे, बी सी, और हाइपोटेनियस कौन है, ए सी। अब इनकी वैल्यूज रख दो, B C seven, A C twenty five, ये हमारा साइन ए आ गया, ठीक है ना। आप कहोगे कि ये सेवन ओवर ट्वेंटी फाइव जो निकला इसका यूज़ क्या है प्रैक्टिकल लाइफ में, कहाँ हम यूज़ करेंगे, तो अभी उसके लिए वक्त है, जैसे जैसे आगे बढ़ेंगे आपको इसका मीनिंग भी समझ आता जाएगा कि कहाँ पे इसको प्रैक्टिकल लाइफ में इस्तेमाल करोगे। अभी तो शुरुआत करी है, अभी तो सिर्फ हमने इसके साथ काम करना स्टार्ट ही किया है, ठीक है ना। तो आगे आपको इसके जवाब मिल जाएंगे कि ये सेवन ओवर ट्वेंटी फाइव का मीनिंग क्या हुआ, हम कहाँ लाइफ में इसे लगाएंगे। ट्रिग्नोमेट्री इतना स्पेशल है कि आप जिस डिवाइस पे मुझे इस वक्त देख रहे हैं उसके अंदर भी ट्रिग्नोमेट्री का यूज़ होता है, आपके घर में जो बिजली सप्लाई हो रही है उसके अंदर भी ट्रिग्नोमेट्री का यूज़ होता है। अलग अलग कई सारी चीज़ें हैं, इस वक्त आपके घर में बहुत सी ऐसी चीज़ें होंगी, रिसर्च करोगे आपको पता चलेगा कि किसी ना किसी रूप में ट्रिग्नोमेट्री वहाँ पे लग रहा है, ठीक है ना। इन सब के मीनिंग हैं, बट धीरे धीरे सीखना है। कॉस पे आते हैं, कॉस बेस और हाइपोटेनियस का रेशियो होता है, बेस और हाइपोटेनियस। तो एंगल ए के हिसाब से बेस है हमारा ए बी और हाइपोटेनियस तो हमेशा सेम रहेगा, द लॉन्गेस्ट साइड, राइट ना। तो ए बी हमारा 24 और ए सी हमारा 25, तो ये आपके सामने बस यही करना था, ये पहले पार्ट का आंसर आ गया, ठीक है ना। दूसरे पार्ट में उन्होंने हमसे साइन सी और कॉस सी निकालने के लिए कहा है, तो उसको करते हैं। बी वाला पार्ट साइन सी और कॉस सी, मुझे ट्रायंगल की जरूरत पड़ेगी, ये रहा। ओके, इस बार आ, हमारा एंगल सी मेन एंगल है, तो अगर ये मेरा मेन एंगल हुआ तो इसके अकॉर्डिंग परपेंडिकुलर होगा 24 और बेस हो जाएगा 7। हाइपोटेनियस हमेशा फिक्स रहने वाले लॉन्गेस्ट साइड, उससे भी फर्क पड़ता। तो साइन का रूल क्या था, पंडित बद्री प्रसाद। ये शुरुआत में आपको लिखना होगा, धीरे धीरे आपको याद हो जाएंगे। बस शुरुआत में मैं मैं भी लिख लिख के आपको करवा रहा हूँ ताकि आपको पता चले कि आपको स्टार्टिंग में कैसे इन क्वेश्चंस को हैंडल करना है। साइन परपेंडिकुलर और हाइपोटेनियस का रेशियो है। परपेंडिकुलर कौन है इस बार, हमारा ए बी है और हाइपोटेनियस बी सी है, और सॉरी हाइपोटेनियस ए सी है। तो ए बी चौबीस और ए सी पच्चीस, ये साइन सी की वैल्यू आई। कॉस सी, कॉस हमारा बेस और हाइपोटेनियस का रेशियो होगा, बेस और हाइपोटेनियस। बेस इस बार बी सी है और हाइपोटेनियस ए सी है, यानी कि सेवन ओवर ट्वेंटी फाइव। ये हमारा आंसर। बस आपको यही करना है, आपको ये रेशियोज यहाँ पे फाइंड करने हैं पहली असाइनमेंट के अंदर। और इसमें जितने भी तरह के सवाल आपसे पूछे जाते हैं अलग अलग तरह के, वो सारे तरह के क्वेश्चंस मैंने इस असाइनमेंट के अंदर आपके लिए ऑलरेडी रखे हुए हैं। आपको हर तरह का क्वेश्चन यहाँ मिलेगा। और फिर जो इनसे रिलेटेड मिसलेन मिक्स्ड क्वेश्चंस होंगे वो आगे एंड वाले असाइनमेंट्स में और भी हैं, ठीक है ना। यहाँ पे आपको लगभग हर तरह का क्वेश्चन मिलेगा। तो पहला क्वेश्चन जो था उसके अंदर सीधा सीधा हमारे पास वैल्यूज़ थी, sine A cos A sine C cos C, ये हमें फाइंड करना था, ठीक है। तो फर्स्ट कंप्लीट, सेकंड क्वेश्चन पे चलते हैं।